हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई योट्यूब चैनल, आल्ट कोईन रिव्यूज, आज मैं फिर हाजिर हूँ एक और वीडियो के साथ, और आज की वीडियो का टॉपिक है, वीकली समरी रिपोर्ट, और जो डेट्स हैं, इस वीक की वो हैं, पांच आगस्ट दो हजार उन्नी से लेकर 11 अगस्ट दो हजार उन्नी सॉरी, बारा तो मंडे टू मंडे हो गया, वो आठ दिन हो जाएंगे, 11 अगस्ट दो हजार उन्नी संडे तक, तो पिछले साथ दिन, आज तो खैर ट्यूस्डे हो गया, सबसे पहले आप सब लोगों को बहुत बहुत ईद मुबारक, क् अगस्ट बारक नहीं कर सका, कल बेसिकली इद थी मंडे को, तो कल वीडियो नहीं बनी क्योंकि काफी जादा बुजी था, एद की वज़ा से रेलेटिव और इन सारी चीजों के अंगर, तो कल वीडियो नहीं बना सका, आज वीडियो बनाने का बड़ी मुश्कल से टाइम म पिला तो मैंने सुच आज वीडियो बना दूँ और आप लोगों के साथ अपडेट शेयर करूं कि कफी सारी अपडेट्स हैं जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर नहीं की, इंग्लिश में मैंने शेयर की हैं कुछ अपडेट्स संड़े वाले दिन जब आई नहीं लेकिन उर्दू वीडियो के अंदर कोई मैंने अपडेट नहीं दी हैं आप लोगों के साथ इस वीकली समरी रिपोर्ट के अंदर अपडेट शेयर करने वाला हूं कि पिछले पूरे एक वीक के अंदर क्या हुआ, क्या होने जा रहा है, तो आगास करते हैं इसका, अब जैसा कि आ आगास हो गया है, अब जैसा कि आप देख सकते हैं कि एक्सचेंज जो है, वो इस वक्त अंडर मैंटेनेंस है, विड्रावल्स इस वक्त बंध हैं और एबार्ड भी अंडर मैंटेनेंस है, तो बेसिकली एक तरह से समझ दीजिए, एक्सचेंज ट्रांजीशन का प्रोसेस स आप लोगों को दिखाता हूं, टेलीग्राम के ओपर कुछ अपडेट्स, सटे टे वाले दिन 10 अगस 2019 को जॉन मैकफे का इंटर्व्यू हुआ, वो इस इंटर्व्यू की हाइलाइट्स जो ती वो डेविट ने हमनारे साथ शेर की थी, तो अब मैं जैसे इन वीडियो को मै जाना चुका था, तो मैं एंग्लिश वीडियो के अंदर इसके बारे में जादा डीटेल अपडेट्स शेर नहीं की, लेकिन जाहरे ये उर्दू वीडियो है, तो मैं इसके अंदर आप लोगो को थोड़ी थोड़ी डीटेल भी बता दूंगा, समरी भी बता दूंगा, हो स पता है, जान मैंक फे अपना खुद का ब्रैंडिट डेबिट कार्ड भी बना रहे हैं, तो वो QR वालेट के साथ डील करने जा रहे हैं, ताके उनको कोई आगे जाके मसला ना हो, क्योई QR वालेट एक ऐसी एंटिटी है, मतलब एक ऐसी चीज़ है, जिसको कोई एंटिटी स् है, और दूसरा जो जान का डिसीजन है, QR वालेट को यूज़ करना वो हमारे नेवर कार्ड पर कोई अफेक्ट नहीं करेगा, जो हमारा नेवर कार्ड जो बैंक फवेस्टेंडी की तरफ से हमने अपना ओर्डर किया है, वो हमें मिलेगा, उसी तरह जिस तरह मिलना था, और उसके बारे में जो प्रॉग्रस रिपोर्ट है, वो बिल्कुल ठीक है, और हमें बहुत जल्दी उसकी तन की तरफ से एमेल रिसीव हो जाए, जॉन मेकफे का एक और मतलब उन्होंने बोला अपने इंटर्वियू में के वो मेकफे एक्सेंज फिलार नहीं बना रहे, लेकि मेकफे मैजिक के ओपर मेल फोकस कर रहे और बिगर अपॉचिनिटी जो है आगे उसके अंदर डेफिनिटली जॉन पार्टनर है और आपने देखा भी था कि जॉन मेकफे ने जिससरा अपने ट्विटर के ओपर वो पिक्चर शेयर की थी, फेस्बुक के ओपर पिक्चर शे अब इस तरह की बारे में अपडेट दी अपनी टेखनोजी लांच करने जा रहा है और वह बहुत जल्दी देखेंगे सारी चीजिए अकॉर्डिक चल रही है और बहुत जल्दी वह लांच हो जाएगी मैफे मैजिक है वह शेडव टेडिंग के लिए साइन अप स्टार्ट करने कर दिये हैं साइनस अरड़ी लाइव है मैफे मैजिक के अंदर और उमीद है कि ट्रेडिंग भी 24 गंटे के अंदर शुरू हो जाएगी यह सटेटे वाली अपडेट्स है जो मैं लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं और जो मैफे मैजिक की मेंबर्शिप है वह आप आर् अब 11 अगस्ट को संटे वाले दिन जो लास्ट दे था वीग का उस पर हमें अपडेट मिली के था एक्सेंज करन्ट ली जो एक्सेंज है वो ऑफलाइन कर रहे हैं नए पैर्स के लिए पीछे भी काफी वीडियो बना चुका हूं तो नए पैर्स के लिए इन्होंने एक्से 72 अभी 72 अवर्स पूरे नहीं हुए है और उन्होंने बताया हमें कि एक्सेंज का पूरा लुक चेंज हो जाएगा एक्सेंज एक नए लुक में होगी और बिल्कुली डिफरेंट लुक में होगी और फिर उन्होंने वी वांटेट तो गिव यह ग्लिम्स आफ वाट कमिंग एक्सेंज प्लीज गिविए फीड़ेंगे और नेक्स एक्सेंज यह इस तरह से तरह से आप लोगों को पता है अब ट्रेडिंग करते रहते हैं तो यह चार्ट ऊपर आ रहा है फिर यह वाल्स यहां आ रही है आ बाइंग सेलिंग इन आ रही है इस बिल्कुली डिफरेंट टाइप की एक्सेंज है तो अब जो नया लूग होगा वो इस तरह का होगा कि ऊपर यह ओर्डर बुक आ रही होगी ठीक है यहां से हम अपने क्वाइन सेलेक्ट कर सकेंगे कि किस पैर में हमने ट्रेडिंग करनी है अभी थेरिया में यूएसदी सेलेक्ट हुआ है हमार भी यह एक्सेंज का लोग चेंज किया और बताया हमार साथ शेयर किया कि एक्सेंज किस तरह की दिखेगी और किस तरह उसमें सारी चीज़े होगी उसके बाद उन्होंने वेबसाइट को छे गंटे के लिए बन कर दिया था क्योंकि कुछ अपडेट्स थी जो उन्होंने करनी अपडेट्स तो वेबसाइट 6 गंटे के लिए बन थी उस शे गंटे के दौरान उन्होंने एक एर्र फिक्स किया जो के एर्र था वह जब इन्होंने एक्स्चेंज के बारे में अनॉसमेंट किया था क्या मैं एक्सेंज ऑफ-लाइन करने लगे लिए निउपेज अने के लि तो वो सारी ट्रांजेक्शन ने रिवर्स की क्योंकि वाइर था उसको रिजॉल्फ किया और जो जो लोग उसे अफेक्ट हुए थे उनको दस परसंट एक्स्ट्रा आर्प कोई दी है उसमें मैं भी एक था जिसको अफेक्ट हुआ था अलागे मैंने फुट कोई ट्रेडिंग को जो सोंगों लगी उसको असके उपर मेरी के व्यविवता फैरश से और फिर उसमें से मुझे मेरे 2,000 को इंस शेयल हुए तो बाकी 15 सोच वो नॉर्मन सेयल हुए तो वह दो हजार कोई वाफसी आगए मेरे अकाउंट में और मुझे उसके उपर 200 आर पॉंक का बोनस भी उसी वज़ा से उन्होंने फिर एक्सेंज को शे गंटे के लिबंद किया था ताके वो जो प्रॉब्लम हुई थी उस एरर की वज़ा से उसको रिजॉल्फ करें और सारा कुछ ठीग करें और उसके बाद यह अपडेट आई भी है कि 6 गंटे के बाद वेबसाइट ऑनलाइन हो सब्सक्राइब तो यह सारी अपडेट इस वीग में काफी अच्छा वीग रहा काफी जादा अपडेट देखने को मिली प्राइस में काफी जादा इंक्रीज लगा जैसा कि आप देख सकते कि 46 सेंट्स तक हाई गई प्राइस और वैसे तो एक डॉलर की वज़ा से थी तो अरिव भी शेर कर दिया अगया शारी इंफर्मिशन के बाराने मीशर कर दिया एक सबसे हम से में चीज हम लोग जैसे जैसे दिन आगे जा रहे हैं ऐसे एपक्स के करीब आ रहे हैं लाइफ के जैसे ही नियू पैर्ट हो जाएंगे करता हूं उमीद करता हूं आपको वीडियो बहुत पसंद आयोगी लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजेगा वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया आप सबकर पर सही बबारक अपना दोस्तों इश्यतार और गिर्दनमा के